अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्लस्टर यूनिवर्सिटी का जो General Merit List है फोर ईयर यानी 3+1 UG honours के लिए वो आ गया है। आप इसको हमारी इस यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन में जो हमने लिंक दी है वहाँ पे इसको देख सकते हैं। तो ये सब्जेक्ट वाइज इन्होंने दिया है। पहले यहाँ पे आप देखेंगे, अ, जो कोर्स है जिसके लिए आपने अप्लाई किया है, लाइक, अ, जियोग्राफी, उसके बाद आपका फॉर्म नंबर, उसके बाद एप्लीकेंट का नेम, उसके बाद category, then marks obtained and maximum marks कितने हैं और परसेंटेज क्या है आपकी और किस बोर्ड से आपने ये किया है। तो ये General Merit List आ गया है। ये फिफ्थ लगभग 1600 पेजेस है जिसमें हर एक सब्जेक्ट का आ गया है। लाइक अगर हम देखेंगे जियोग्राफी की हम बात करें, उसके बाद हम पॉलिटिकल साइंस की बात करें, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की बात करें या फ़िलासफ़ी की बात करें, अ, इसके बाद जो है एजुकेशन की बात करें तो बीबीए की हम बात करें, तो हर एक सब्जेक्ट का एक मेरिट लिस्ट आ गया है। लेकिन ये जो हम देख रहे हैं ये लगभग यहाँ पे twenty two thirty thousand students है, लेकिन असल में ये उतने बच्चे नहीं है क्योंकि एक एक स्टूडेंट ने जो है अप्लाई किया है दो दो चार चार सब्जेक्ट्स में। यानी फॉर एग्जांपल मैं आपको यहाँ पे बताऊँ, ये जियोग्राफी में अफीरा बशीर वानी जो है इन्होंने अप्लाई किया है और इनका जो मेरिट है दैट इज़ 99%, तो ये टॉपर है। लेकिन अगर हम देखें तो दूसरे सब्जेक्ट में भी इसने अप्लाई किया है, वहाँ पर भी ये टॉपर है। इसी तरह बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने 4 5 6 सब्जेक्ट्स में अप्लाई किया है। तो अब जाहिर है कि वो एक ही सब्जेक्ट में जाएंगे, जब इसका सिलेक्शन लिस्ट आएगा तो फिर वो एक ही सब्जेक्ट में जाएंगे, तो उससे जो है ये जो यहाँ पे इतनी एप्लीकेशंस है ये कम हो जाएंगी। अब इसमें देखना है कि मेरिट क्या होता है, क्योंकि जब हम देखते हैं सीट्स की तादाद तो सब्जेक्ट्स में किसी सब्जेक्ट में 40 सीट्स है, किसी सब्जेक्ट में 60 सीट्स है, तो किसी सब्जेक्ट में 100, 200 या 400 सीट्स है। तो उसी के हिसाब से इसका मेरिट लिस्ट बनेगा। और ये एक पहली लिस्ट आई है जिसको हम 4 ईयर यानी 3+1 UG honours degree कहते हैं। असल में ये 3 साल का ग्रेजुएशन है, लेकिन एक साल अगर आप इसमें एक्स्ट्रा देते हैं तो उसके बाद सिर्फ आपको एक साल में ही जो है पीजी मिल जाएगा।
तो ये एक और एक लिस्ट आ गया है। दूसरा लिस्ट है General Merit List of candidates five year bachelors plus masters integrated PG programme, जो फाइव ईयर का कोर्स है, जो बैचलर्स प्लस मास्टर्स कोर्स है, यानी B C A plus M C A। तो इसमें भी बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने अप्लाई किया है। तो सब्जेक्ट वाइज इसका भी मेरिट लिस्ट आ गया है। तो आप जो है अपना एप्लीकेशन इस तरह जैसे पॉलिटिकल साइंस में बहुत सारे बच्चों ने अप्लाई किया है इंटीग्रेटेड पॉलिटिकल साइंस, ये पाँच साल का कोर्स है जो आपको बी ए एम ए की डिग्री आपको मिलेगी। तो जिस तरह बी एल एल बी होता है जिसमें एल एल बी भी आपको मिलता है और ग्रेजुएशन भी मिलती है पाँच साल के बाद, इसी तरह इस फाइव ईयर के कोर्स में आपको ग्रेजुएशन के साथ साथ एम ए की डिग्री भी पाँच साल के बाद मिलेगी। तो इसका भी मेरिट लिस्ट आ गया है और सेम प्रोसीजर यहाँ पर भी है कि वो एक ही बच्चे ने अप्लाई किया है पॉलिटिकल साइंस में भी, हिस्ट्री में भी, इकोनॉमिक्स में भी या किसी और सब्जेक्ट में। तो इस तरह से जब इसका भी मेरिट लिस्ट आएगा तो वहाँ पर भी जो एप्लीकेंट्स है उनका नंबर कम हो जाएगा। तो ये दोनों लिस्ट्स आ गए हैं और मुझे लगता है कि जो बच्चे, जिन बच्चों ने अप्लाई किया है थ्री ईयर कोर्स में, उन्हीं बच्चों ने अप्लाई किया है फाइव ईयर कोर्स में भी। और वही बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने किसी कॉलेज में भी अप्लाई किया है या किसी ने बी एल एल बी के लिए अप्लाई किया है, क्योंकि ये एक साथ अब cluster university, Kashmir university, B L L B या जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, हर जगह बच्चों ने अप्लाई किया है, क्योंकि जाहिर है बच्चे चाहते हैं कहीं ना कहीं उनका एडमिशन हो जाएगा। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा ये जो फाइव ईयर का कोर्स है, चाहे वो पॉलिटिकल साइंस की हम बात करें, हिस्ट्री की बात करें, इंग्लिश की बात करें या बाकी सब्जेक्ट्स की, ये बहुत अच्छा कोर्स है, क्योंकि इसमें आपको एक ही जगह, एक ही कॉलेज में पाँच साल तक पढ़ना है और दोनों डिग्रियां आपको एक साथ मिलेंगी। तो पहली प्रेफरेंस आप इसी को दें। अगर किसी ने पॉलिटिकल साइंस में अप्लाई किया है और अगर उसका एडमिशन इंटीग्रेटेड पॉलिटिकल साइंस में हुआ है तो उसको चाहिए कि वो इसी कोर्स में को कंटिन्यू करे, दूसरी जगह अप्लाई ना करे और दूसरे कोर्स की ट्राई ना करे। फिर अगर उसके बाद 3+1 ग्रेजुएशन में उसका एडमिशन हो गया तो वहाँ पर भी बेटर रहेगा। और जिसका मेरिट बहुत कम है, जिसका चांसेस यहाँ पे नहीं है, तो उसको किसी कॉलेज में जहाँ पे उसने अप्लाई किया होगा तो वहाँ पे उसको करना चाहिए। तो ये सारे कोर्सेज बड़े इंटरेस्टिंग है, बड़े इंपॉर्टेंट कोर्सेज है और इसलिए मैं आपको एक और इसके साथ खुशखबरी दूं, मेरिट लिस्ट तो एक दो दिन में सिलेक्शन लिस्ट आ जाएगा, तो हम इस पर कोई जो है कोई गेस नहीं कर सकते कि किस किस का होगा, क्योंकि ये बहुत बड़ा लिस्ट है जिसमें ट्वेंटी थाउजेंड से अबोव स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया है। तो इसमें हम आपको कन्फ्यूजन में ना रखेंगे। अभी आप एक दो दिन वेट करें, मेरिट जो लिस्ट आएगा सिलेक्शन लिस्ट, तो उसी के मुताबिक आपका एडमिशन हो जाएगा। मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि हमने एक Whatsup group बनाया है यूजी फर्स्ट सेमेस्टर के लिए, तो आप उस ग्रुप को ज्वाइन करें और बाद में अगर कहीं पे आपका एडमिशन हो जाता है किसी कोर्स में तो उस कोर्स के रिगार्डिंग भी हमने अलग-अलग Whatsup ग्रुप्स बनाएंगे। जैसे इंटीग्रेटेड पॉलिटिकल साइंस की मैं बात करूं तो इसमें जो सब्जेक्ट होगा, जो कोर्स होगा, उसके हम लेक्चर्स आपको प्रोवाइड करेंगे, स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करेंगे और साथ ही जो इम्पोर्टेंट गाइडेंस होगी। तो आप इन Whatsup ग्रुप्स को ज्वाइन करके रखेंगे और जो ही आपका एडमिशन किसी कोर्स में होगा तो फिर आपको उसकी लिंक वहाँ पे आ जाएगी, तो आप उसको ज्वाइन कर लेना। Thank you very much. खुदा हाफिज़।